वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम लर्न करेंगे आपकी first poem a photograph by Shirley Toulson. इस पोइम के अंदर जो ये पोइटेस की मदर है, ये उसकी दो गर्ल कज़न्स हैं, ये सी बीच के अंदर हैं, ये आ, खड़ी हैं, इसके अंदर बताया गया है। और ये इनके अंकल हैं जो इनकी एक फ़ोटो ले रहे हैं इस पोइम के अंदर। ये सी बीच का एक दृश्य बना हुआ है। इस पोइम के अंदर जो है पोइट है उसने बताया हुआ कि कैसे उसकी मदर एक दिन इन्फेंट थी, फिर बड़ी हुई जब वो सी बीच के अंदर थी, फिर उसका स्माइलिंग फेस आया, इसका हैप्पी चाइल्डहुड था, फिर लास्ट में वो ओल्ड एज में आई और लास्ट में उसकी कैसे डेथ होगी। तो जहाँ पे आ, मतलब एक तरह हाँ, और इसके अंदर एक और बताया हुआ है कि difference between smiling face and very sad face. ये जो फेस है ये देखिए जहाँ पे एक फेस है जिस सैड फेस है और ये स्माइलिंग फेस है, इसके अंदर एक ऐसा किया हुआ है। जब हम पोइम पढ़ेंगे तो हमें ज़्यादा डिटेल से इसके अंदर पता चलेगा। इस पोइम की समरी करने से पहले हम इसके जो हैं कीवर्ड्स जो है लर्न कर लेंगे। फोटोग्राफ की बात की गई है, जहाँ पे फोटोग्राफ का मतलब होता है पिक्चर या इमेज। पैडलिंग होता है वॉकिंग, नंगे पाँव चलना पानी में। स्टिल का मतलब होता है खड़ा, मोशनलेस, स्थिर। टेरिबली का मतलब टू मच, अत्यधिक। ट्रांजिट का मतलब शॉर्ट लिव्ड या टेम्परेरी, क्षणिक जिसको हम कहते हैं। स्नैपशॉट का जो मीनिंग होता है ये है फोटोग्राफ, इसका मीन्स फोटोग्राफ। फिर राई का मतलब होता है सिकुड़, सिकुड़ जाना। ट्विस्टेड विद सैड एक्सप्रेशन, जो दुख भरे भाव के साथ जो चेहरे का सिकुड़ जाना। एक इसके अंदर फ्रेज यूज़ की गई है लेबर्ड ईज ऑफ लॉस। ये एक तरह का ऑक्सीमोरोन है। ऑक्सीमोरोन होता है विरोधालंकार जिसको हिंदी में कहते हैं। इसमें क्या होता है, दो ऐसी फ्रेज जिसमें दो अपोजिट आइडियाज़ को एक्सप्रेस किया जाता है। ये फ्रेज कैसे बनती है, एडजेक्टिव और नाउन को मिलाकर। तो जैसे एक एग्जांपल है इसकी लिविंग डेथ, ये एक एडजेक्टिव आ गया और ये नाउन आ गया। तो लेबर्ड का मतलब कठिनाई से और ईज का मतलब आसानी, आसान होना। तो दोनों अपोजिट वर्ड्स हैं। जहाँ पे दो वर्ड्स अपोजिट आइडियाज़ को एक्सप्रेस करें, ये एक फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं हम इसको। तो इस फिगर ऑफ स्पीच को हम कहते हैं ऑक्सीमोरॉन। तो ये ऑक्सीमोरॉन यूज़ किया हुआ है। इसका मीनिंग है a feeling of relief that has come from forgetting about the loss with hard labour. एक ऐसा राहत का भाव जिसको हम जो आता है भूलने के बाद, ऐसा ऐसा जो नुकसान हुआ जिसको कठिनाई से भूलने के बाद जो प्राप्त होता है, ये ऐसे लॉस को आ, कहा जाता है a laboured ease of loss. मतलब कहने का बात ये है कि ऐसी क्षति जिसके बारे में आपको याद करके आपको आ, को जो है दुख का आभास हो जाता है। फिर एक इसके आ, अंदर वर्ड है यूज़ किया गया है सर्कमस्टेंस, इट मीन्स इवेंट, जो भी इवेंट है उसके बारे में बात की गई है। साइलेंस का मतलब होता है विदाउट नॉइस, या हेयर इट मीन्स डेथ।
This poem is tribute to the poet's mother. ये पोइट की मदर को एक श्रद्धांजलि है पोइट के द्वारा। She is looking at an old photograph, वो ओल्ड फोटोग्राफ के मदर को देख, मदर के दे फोटोग्राफ को देख रही है। Which has a frame of cardboard, जिसका कार्डबोर्ड का फ्रेम है। When this photograph was taken, ये फोटोग्राफ लिया गया था, mother was twelve years old, mother बारह वर्ष की थी। द फोटोग्राफ शोज, दिखाता है, the mother with two of her girl cousins, photograph के अंदर मदर है और उसकी दो गर्ल कजन्स हैं, ऑन ए सी बीच, दोनों तीनों सी बीच के अंदर हैं। इन द फोटोग्राफ, फोटोग्राफ के अंदर they were happy and cheerful, वो खुश थी। दिस फोटोग्राफ वाज टेकन, उस समय लिया गया था, when the poetess was not born, जब उसका जन्म नहीं हुआ था। But a great change had come in the mother, अब मदर के अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव आ गया है बाय that time, इस समय तक। क्यों? Because she was now a middle aged women, वो अब एक चालीस वर्ष की लगभग हो गई है, अधेड़ उम्र की जो है। And had the poet as a daughter, अब उसकी एक पुत्री है। अब she had lost the sweet joy of her childhood, poet की जो मदर ने अपना बचपन का स्वीट जो आनंद है वो खो दिया है। Now the poetess has also lost her mother, poet जो कवि है उसने भी अपनी माँ को खो दिया है। The mother has been dead for about twelve years, माँ को जो है मरे हुए बारह वर्ष हो गए हैं। The poetess feels very sad, poetess जो है वेरी सैड और अकेलापन महसूस करती है। She feels herself in such a situation, वो अपने आप को ऐसी स्थिति में पाती है that she has nothing to say, उसके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। इनफैक्ट वास्तव में death of mother has made her speechless, उसकी जो माँ की डेथ ने उसको स्पीचलेस कह दिया है। It has killed all feelings in her, उसके अंदर जितनी भी फीलिंग्स थी वो ख़त्म हो गई थी। अब इस पोएम के अंदर जो लिटरेरी डिवाइसेज हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं कौन कौन से यूज़ हुए। एक है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन का मतलब होता है repetition of constant sound at the beginning of two or more consecutive words. जो वर्ड साथ लगते आते हैं उनके अंदर जो एक रेपिटेशन हो जाती है, beginning of two or more, beginning की जो रेपिटेशन हो जाती है उसको हम बोलते हैं एलिट्रेशन। जैसे स्टूड स्टिल, एस आया जहाँ भी और जहाँ भी एस, तो ये है हुआ एलिट्रेशन। थ्रू देयर्स, जहाँ टी आया जहाँ टी आया, फिर देखिए तो इस तरह के जो वर्ड्स हैं इनको, इस तरह का जो कम्बी रेपिटेशन है इसको हम कहेंगे एलिट्रेशन। फिर एक इसके अंदर एक फिगर ऑफ स्पीच है ऑक्सीमोरॉन, जो मैंने अभी आपसे डिस्कस किया है कि जो अपोजिट आइडिया को एक्सप्रेस करे जो फ्रेज, ये एक part of figure of speech है। फिर एक है एपिथेट भी इसके अंदर यूज़ किया गया है। एपिथेट क्या होता है? एक ऐसी phrase expressing a quality of a person or something, मतलब विशेषण बताने वाले शब्द को जो है वो एपिथेट कहा जाता है। जैसे टेरिबली ट्रांजिएंट, इसके अंदर ये एपिथेट यूज़ इस पोएम के अंदर किया गया है।
अब पोएम स्टडी करते हैं। The cardboard shows me how it was. Cardboard जहाँ पे has been used for mother's photograph. ये कार्डबोर्ड जो है मदर की फोटोग्राफ के लिए यूज़ किया गया है। वो फोटोग्राफ ये बताता है कि वो कैसा था। कब? When the two girl cousins went paddling. Paddling होता है वॉक बेयरफुट, नंगे पाँव पानी में चलना। जब जहाँ पे कौन कौन था? When the two girl, mother थी और मदर की दो गर्ल कज़न थी, पानी के अंदर खड़ी थी। कैसे? Each one holding one of my mother's hands, दोनों ने मेरी माँ का हैंड पकड़ा हुआ था। And she the big girl, जो बिग गर्ल कौन थी? जो पोएट्स की मदर थी। Some twelve years or so, उसकी आयु कितनी थी? बारह वर्ष थी। आल थ्री स्टूड, तीनों खड़ी थी, स्टिल टू स्माइल थ्रू, मुस्कुरा रही थी, थ्रू their hair, अपने बालों के थ्रू। इसका क्या मतलब है कि वहाँ पे जो एयर होगी वो विंडी होगी, हवा चली होगी, इसलिए उनके बाल उड़ रहे थे और वो स्माइल कर रही थी। किसके ऊपर? At the uncle with the camera, uncle जो थे जो कैमरे से उनकी फ़ोटो खींच रही थी। ए स्वीट फेस, जो मदर का जो फेस था वो स्माइल भरा था, स्वीट फेस था। My mother's that face before I was born, मेरे जन्म से पहले मेरी माँ का चेहरा ऐसा था। एंड द सी, और जो समुद्र है, which appears to have change less, जिसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। Washed their terribly transient feet, transient होता है शॉर्ट लिव्ड। इससे क्या हुआ कि जो समुद्र है जिसमें कोई भी बदलाव नहीं हुआ है, उसने उनके जो हैं हैं हाँ ट्रांजिट फीट जो क्षणिक पैर थे वो धो दिए। इसका क्या मतलब हुआ? इसमें बताया गया है ह्यूमन बीइंग्स आर मोर्टल, जो आदमी हैं वो नश्वर हैं, उनका नाश हो जाता है। वाइल सी रिमेन्स इमोर्टल, जो समुद्र है ये हमेशा अमर रहता है। तो ये मीनिंग इसके अंदर क्लियर किया गया है। आगे देखिए, some twenty thirty years later, हाँ, she would laugh at the snapshot, मतलब अब क्या है इसका मतलब बीस तीस वर्ष, मतलब मदर लगभग चालीस वर्ष की हो गई होगी। वो अपनी फोटो स्नैपशॉट का मतलब स्नैपशॉट का मतलब फोटो है, फोटो पे हंसती है, कहती है सी बेटी एंड डोली, बेटी और डोली को देखिए, उनकी कज़न के नाम थे। She would say, she say and look, और देखिए how they dressed us for the beach, उन्होंने बीच पर जाने के लिए कैसे कपड़े पहने हुए हैं। The sea holiday was her past, समुद्र की जो छुट्टी थी वो उसका अतीत था। माइन इज़ हर लाफ्टर, मेरे लिए जो उसकी हंसी अतीत थी। Both wry with the laboured ease of the loss, दोनों ने अपना जो नुकसान हुआ था उसको जो है भुला पाने में जो है भुलाने के बाद आसानी से रहना सीख लिया था। अब जहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो पोइटस कह रही है कि mine is her mother her laughter, मतलब क्या है? द सी हॉलीडे, मतलब the mother has lost her joy of childhood, mother ने अपना जो है जॉय चाइल्डहुड का आनंद खो दिया है, उसके चेहरे पे हंसी चली गई है। लेकिन पोइट ने क्या खो दिया? पोइट ने अपनी मदर को खो दिया है। अब क्या कह रहा है? Both wry with the laboured, हाँ दोनों के चेहरों के, हाँ लेकिन मदर ने क्या खोया? अपनी चाइल्डहुड की हंसी खोई है।
और poet mine is her laughter और पोइट ने अपनी माँ की हँसी खो दी है। क्यों? और both wry with the laboured दोनों के जो चेहरे हैं वो सिकुड़ गए हैं। किस, किसके कारण? हाँ with the laboured ease of the loss ऐसा नुकसान जो जिसको कठिनाई से भुला पाना मुश्किल हो तो उस नुकसान, लेकिन दोनों ने उस नुकसान के साथ अब रहना सीख लिया है। No she is been dead nearly as many years उसको मरे हुए भी इतने वर्ष हो गए हैं जितने वो फोटो में दिखती थी मतलब बारह वर्ष हो गए हैं। As that girl lived and of this circumstance circumstance का मतलब है the present mental state of a poet circumstance का मतलब है जहाँ पे उसकी मानसिक स्थिति क्या है पोइट की। दशा क्या है। There is nothing to say at all मतलब मदर की डेथ हो गई है। It has left poet speechless the death of the poet's mother has left her speechless तो it's silence silences अब उसके लिए कहने के लिए कुछ नहीं है। तो स्टूडेंट्स आपने क्या करना है, इसकी जो समरी है आपने ये राइट करनी है, ये आपका होमवर्क है। Thanks a lot have a nice day.